नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे REC लिमिटेड की बहुत बड़ी भर्ती के बारे में। दोस्तों ये REC की नई भर्ती है और इस भर्ती का दोस्तों नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। दोस्तों यदि आपकी एज 35 साल तक है या 40 साल तक है या 45 साल तक है या 50 साल तक भी है दोस्तों, तो आज की भर्ती के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। इस भर्ती के लिए दोस्तों आप इंडिया के सभी राज्यों से अप्लाई कर पाएंगे। मेल और फीमेल दोनों दोस्तों आज की भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इस भर्ती के लिए आपको 28 तारीख से यानी कि आज की डेट से अप्लाई करना पड़ेगा और इसमें दोस्तों सैलरी आपको बहुत ही बढ़िया मिलने वाली है। दोस्तों यदि आपका सपना है REC में काम करने का और दोस्तों यदि आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ख़ास है। दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की रियल व ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो दोस्तों जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और इस भर्ती का लोकेशन कहाँ है। दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज की भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो गाइज आगे बढ़ेंगे। जैसे बताया दोस्तों आज हम बात करेंगे REC लिमिटेड की भर्ती के बारे में। इसमें सीधी भर्ती होने जा रही है दोस्तों। और दोस्तों आज की भर्ती के लिए मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर पाएंगे। जहाँ तक दोस्तों आज की भर्ती के लिए आयु सीमा की बात है, एज लिमिट की बात है, तो इस भर्ती के लिए 33 साल, 35 साल, 40 साल, 45 साल और 50 साल तक वाले कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। और दोस्तों साथ ही साथ आपको कैटेगरीज वाइज आयु सीमा में छूट भी मिलेगी। दोस्तों ज़्यादा डेट्स की बात है, इंपॉर्टेंट डेट्स की बात है, तो इस भर्ती के लिए आप आज की डेट से यानी कि 28 सितंबर से अप्लाई कर पाएंगे। आज की डेट से इस भर्ती के लिए अप्लाई होना शुरू हो चुका है और इसकी लास्ट डेट है दोस्तों 27 अक्टूबर 2022। और जहाँ तक दोस्तों हार्ड कॉपी भेजने की लास्ट डेट की बात है तो ये है 3/11/2022। दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इस भर्ती में आपका इंटरव्यू तथा स्किल टेस्ट के बेसिस पे सिलेक्शन किया जाएगा। किसी किसी पोस्ट के लिए स्किल टेस्ट होगा, नहीं तो इस भर्ती में आपका इंटरव्यू के बेसिस पे ही सिलेक्शन होगा। और दोस्तों जहाँ तक अप्लाई मोड की बात है तो इस भर्ती के लिए पहले आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और उसके बाद आपको हार्ड कॉपीज़ भेजनी है दोस्तों ऑफलाइन, ठीक है। सैलरी की बात करें तो सैलरी तो दोस्तों आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगी। आपका पे स्केल होगा पचास हज़ार रुपये से लेके दो लाख अस्सी हज़ार रुपये। और जहाँ तक सी टी सी बात है, सी टी सी की बात है तो इसमें आपको 9 लाख रुपए से लेके 36 लाख रुपए तक की सी टी सी दी जाएगी पर एनम की।
ठीक है दोस्तों, फीस की बात करें तो इसमें एक हज़ार रुपये दोस्तों फीस है। फीस का भुगतान आपको ऑनलाइन करना है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती होने जा रही है। तो गाइज इसमें भर्ती होने जा रही है असिस्टेंट ऑफिसर राजभाषा की, असिस्टेंट ऑफिसर सेक्रेटेरियल की, असिस्टेंट मैनेजर सीएस की, असिस्टेंट मैनेजर सीसी की, डिप्टी मैनेजर सीसी की, जनरल मैनेजर सीसी की, ऑफिसर आईटी की, असिस्टेंट मैनेजर आईटी की, डिप्टी मैनेजर आईटी की, मैनेजर आईटी की, डिप्टी मैनेजर एचआर की, मैनेजर एचआर की, डिप्टी जनरल मैनेजर एचआर की, ऑफिसर एफ एंड ए की, deputy manager F and A की, डिप्टी मैनेजर इंजीनियरिंग की, ऑफिसर इंजीनियरिंग की, असिस्टेंट मैनेजर इंजीनियरिंग की, डिप्टी मैनेजर इंजीनियरिंग की, मैनेजर इंजीनियरिंग की, चीफ मैनेजर इंजीनियरिंग की, डिप्टी जीएम इंजीनियरिंग की तथा जनरल मैनेजर इंजीनियरिंग की। दोस्तों क्वालिफिकेशन की बात करें तो आज की भर्ती के लिए क्वालिफिकेशन रखी गई है बैचलर डिग्री या मास्टर डिग्री, और आपकी क्वालिफिकेशन दोस्तों रेलेवेंट डिसिप्लिन में होनी चाहिए। दोस्तों भर्ती की नोटिफिकेशन आपको दिखा देता हूँ। ये दोस्तों भर्ती की नोटिफिकेशन आप सामने देख सकते हैं और इसका लिंक दोस्तों मैंने दे रखा है, अप्लाई करने के लिए भी मैंने लिंक दे रखा है दोस्तों। अब बात करेंगे लोकेशन के बारे में। तो गाइज़ आज की भर्ती का लोकेशन है हरियाणा और इस भर्ती के लिए आप इंडिया के सभी राज्यों से दोस्तों अप्लाई कर पाएंगे। मेल और फीमेल दोनों दोस्तों इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज़ ये था शॉर्ट डिटेल आज की भर्ती का। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों यदि आप दूसरों का भला चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को अपने दोस्तों और जानकारों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you so much.